हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आप जानेंगे कि हर्निया का इलाज क्यों ज़रूरी है। मेरा नाम है डॉक्टर Kedar Patil, मैं हर्निया स्पेशलिस्ट हूँ और पुणे में प्रैक्टिस करता हूँ। तो दोस्तों, हम जानते हैं कि हर्निया एक शारीरिक व्यंग है, शारीरिक बीमारी है। ये बाहरी या अंदरूनी हो सकता है। मोस्ट कॉमन जो जगह है वो नाभि के जगह हो सकता है, जांघों में हो सकता है। अंदरूनी जगह हाइटस हर्निया होता है, इंटरनल हर्निया होता है। तो काफ़ी सारे प्रकार है इसके। ऑपरेशन के बाद होने वाला हर्निया भी इंसिजनल हर्निया, ओपन ऑपरेशन अगर हुआ है पहले तो इसको इंसिजनल हर्निया बोलते हैं। तो हर्निया का इलाज क्यों ज़रूरी है, हर्निया के स्टेजेस मैं पहले बताना चाहता हूँ। तो जैसा आप देख सकते हैं कि ये जो है ये पेट है। पेट में कोई भी स्नायु ढीला अगर हो जाता है, नाभि की जगह या जांघों की जगह हो, ये मोस्ट कॉमन साइट है, या ऑपरेशन की जगह, जैसे मैंने बोला ये तीन कॉमन साइट्स है हर्निया होने के। तो इन जगहों से आंत अगर बाहर आती है तो इसको बोलते हैं हर्निया। तो इसके चार स्टेजेस होते हैं। तो स्टेजेस अगर हम देखें, स्टेज वन होता है जिसे हम रिड्यूसिबल हर्निया बोलते हैं, जिसमें जैसा ये आपने देखा कि हर्निया बाहर आया हुआ है, ये अगर आदमी लेट जाता है तो ये हर्निया पूरा अंदर चला जाता है। हर्निया अगर ऐसा ही रहा तो अगर आदमी वज़न उठाने वाला काम करता है, हमेशा खांसी रहती है, पेशाब में ज़ोर करना या शौच में ज़ोर करना, इन कारणों से हर्निया बढ़ता चला जाता है। इसका अगर आप इलाज नहीं लेते हैं तो बढ़ता जाता है। तो इसके बाद आता है स्टेज टू। स्टेज टू में क्या होता है दोस्तों, ये हर्निया इरिड्यूसिबल हो जाता है। माने पहले जो हर्निया पेट के अंदर जा रहा था आराम करने से, ये अब अंदर नहीं जा रहा है। इसका कारण ये है कि आप ये जो देख रहे हैं, ये हर्निया की सैक बोलते हैं, जो पेट के अंदर का एक परत उसके साथ आ जाती है। इस परत की और इस आंत की जैसे एडिजन्स या चिपक जाते हैं, वो एक दूसरे को चिपक जाते हैं। तो इसकी वजह से जो बाहर आने वाला हर्निया था ये अभी अंदर नहीं जा रहा है। तो ये स्टेज टू या इरिड्यूसिबल हर्निया बोलते हैं। ये दोनों स्टेजेस हम जनरली बोलते हैं ये अर्ली स्टेज हर्निया है।
इसके बाद आता है स्टेज थ्री। स्टेज थ्री में क्या होता है, अगर ये हर्निया पेट के बाहर काफ़ी दिन अगर रहता है तो ये बाहर का बाहर रहने से और ये एडिजन्स या एक दूसरे को चिपक जाने से आंत की जो मूवमेंट है वो आंत की मूवमेंट बंद हो जाती है। इसे बोलते हैं स्टेज थ्री, यानी कि ऑब्स्ट्रक्टेड हर्निया। ऑब्स्ट्रक्टेड हर्निया का प्रॉब्लम है कि ऊपर से आप खाना ले रहे हैं, हवा जा रही है पेट में अंदर, पर यहाँ पे रुकावट आ गई है तो पेट फूल जाता है। इसको बोलते हैं ऑब्स्ट्रक्टेड हर्निया। इसके बाद अगर ये ऑब्स्ट्रक्शन टाइम में रिलीव नहीं किया है, अगर ये ऑब्स्ट्रक्शन बढ़ता जाता है तो आदमी चला जाता है स्टेज फोर में। स्टेज फोर होता है स्ट्रैंगुलेटेड हर्निया। स्ट्रैंगुलेटेड हर्निया मतलब इसमें इस ऑब्स्ट्रक्शन या आंत में रुकावट आने की वजह से हर्निया या आंत को खून बराबर तरीके से नहीं पहुंचता है और इसमें खून की कमी से आंत का सड़ना चालू हो सकता है, उसको गैंग्रीन भी बोलते हैं हम। तो ये लेट स्टेजेस हैं। तो लेट स्टेजेस ये इमरजेंसी तौर पे ऑपरेशन करवाना पड़ती है। अर्ली स्टेजेस में हम इलेक्टिव मतलब प्लान्ड सर्जरी कर सकते हैं, लेट स्टेज को इमरजेंसी सर्जरी लगती है। तो हमने देखा कि ये छोटी सी बीमारी एक रिड्यूसेबल हर्निया जिसमें आदमी को कोई तकलीफ़ नहीं है, ये बढ़ते बढ़ते इतना सीरियस प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये टोटली अवॉइडेबल सिचुएशन है। स्टेज फोर तक हमें रुकने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बल्कि स्टेज थ्री तक भी रुकने की ज़रूरत नहीं है। आपको अगर हर्निया की तकलीफ़ शुरू हुई है तो पहले या दूसरे स्टेज में इमीडिएटली ऑपरेशन करवाना सही इलाज। अब हम देखेंगे कि हर्निया का अगर इलाज हम वक्त में ना करवाए तो क्या होता है। जैसे कि हमने देखा स्टेज वन और स्टेज टू हर्निया जिसमें कोई कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा डेवलप नहीं हुआ है, तो ये इलेक्टिव माने प्लान्ड सर्जरी से ठीक हो सकता है। इसमें हम जाली बिठा सकते हैं। जाली एक फॉरेन बॉडी है, इसको स्टराइल मतलब क्लीन एरिया में बिठाना ज़रूरी होता है, अनक्लीन एरियाज़ में नहीं बिठा सकते। जाली बिठाते हैं तो हर्निया दोबारा होने का चांसेस बहुत कम हो जाता है। पर स्टेज थ्री या स्टेज फोर सर्जरीज जो इमरजेंसी में की जाती है, काफ़ी बार उसमें इन्फ्लेमेटरी फ्लूइड माने सिचुएशन अंदर पेट में ऐसे नहीं होते कि वो जाली बिठा सके। कई बार हमें बिना जाली के हर्निया रिपेयर करना पड़ता है, बल्कि स्टेज फोर हर्निया में काफ़ी बार हमें गैंग्रीन भी होता है और गैंग्रीन में हमें आंत कट करके दोबारा जोड़ने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो गैंग्रीन जब हो जाता है और आंत जोड़, दोबारा हम जोड़ देते हैं तो इस स्टेज में जाली हम बिल्कुल नहीं बिठा सकते। और दोस्तों, मैं बताना चाहता हूँ कि अगर जाली नहीं बिठाए तो हर्निया दोबारा होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। जो एक सिंपल बीमारी एक जाली के ऑपरेशन से जो ठीक होने वाली थी, अगर आप सही में वक्त में इसका इलाज ना करवाएं तो ये स्टेज तक फोर तक आ जाती है, जो इसको इमरजेंसी ऑपरेशन करना पड़ता है, जिसमें हम जाली नहीं बिठा सकते, जिससे दोबारा हर्निया हो सकता है। तो ये पूरा एक विशेष साइकिल बन जाता है जो हम टोटली अवॉइड कर सकते हैं। अब हम जानेंगे कि ऑपरेशन या इसके ट्रीटमेंट के ऑप्शंस क्या है। तो स्टेज वन या टू जो ऑपरेशंस है, ये हम ओपन सर्जरी या लैप्रोस्कोपिक सर्जरी से करवा सकते हैं। तो इसमें ऑप्शंस है आपको ओपन या लैप्रोस्कोपी। तो लैप्रोस्कोपी ऑफ कोर्स इसके एडवांटेजेस है, ये ज़्यादा अच्छा है, पेन कम रहता है, रिकवरी फास्ट है। ओपन ऑपरेशन काफ़ी जगह पे किया जाता है, पर ये जो इमरजेंसी में जो ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ती है, इसको most of the times open ही करना पड़ता है, दूरबीन से होने के चांसेस कम रहते हैं। और इमरजेंसी में अगर हम ओपन ऑपरेशन करते हैं, ज़ख्म में इन्फेक्शन होने का चांसेस ज़्यादा रहता है, इन्फेक्शन अगर हुआ तो हर्निया दोबारा होने का चांसेस ज़्यादा होता है। तो ये फ़र्क है अर्ली स्टेज में हर्निया का ट्रीटमेंट करवाना और लेट स्टेज में हर्निया का ट्रीटमेंट करवाना। और हम ये भी कह सकते हैं कि अनप्लान्ड सर्जरीज़ या इमरजेंसी में सर्जरीज़, इसमें जान को ज़्यादा रिस्क भी होती है, हॉस्पिटलाइजेशन बढ़ जाता है, आईसीयू की ज़रूरत पड़ती है, हायर एंटीबायोटिक्स देने पड़ते हैं। तो ये समय में ट्रीट करवाना बहुत ज़रूरी है। और अंत में मैं यही कहूँगा, जो बाबा हम यूट्यूब पे या टीवी पे ज्ञान देते हैं कि योग और चूर्ण बाटी से ये हर्निया चला जाएगा, तो ये बिल्कुल गलत बात है। हर्निया का दुनिया में एकमात्र ही इलाज है, वो है ऑपरेशन। अगर कोई बताता है आपको कि इसकी दवाई है तो ये गलत बात है, ये मैं आपको सूचित करना चाहता हूँ। दोस्तों, इस वीडियो में हमने देखा कि हर्निया की ट्रीटमेंट क्यों ज़रूरी है और ये कैसे की जाती है, इसके स्टेजेस क्या है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।